नमस्कार, bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूं आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि और बुधवार का दिन है। द्वादशी तिथि आज सुबह सात बजकर उनतीस मिनट तक रहेगी, उसके बाद त्रयोदशी तिथि लग जाएगी। आज रात नौ बजकर बारह मिनट तक सिद्ध योग रहेगा। साथ ही आज शाम पाँच बजकर तेईस मिनट तक विशाखा नक्षत्र रहेगा। इसके अलावा आज चंपक द्वादशी है। इसके साथ ही आज प्रदोष व्रत भी है। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें, और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या खास करें, क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर बिजनेस शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किस्मत का दरवाज़ा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य। जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और samudrik shatra की। आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है, और ये सब जानने के लिए रोज़ की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिषीय गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग कल यानी कि 20 जून की सुबह पाँच बजकर ग्यारह मिनट से सुबह सात बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग कल यानी कि 20 मिनट की सुबह, 20 जून की सुबह, ट्वेंटियथ जून मॉर्निंग पाँच बजकर ग्यारह मिनट से शाम छः बजकर दस मिनट तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह पाँच बजकर चौबीस मिनट से शुरू हो चुका है और सुबह सात बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा और एक बार फिर सुबह नौ बजकर छियालीस मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर पाँच मिनट तक रहेगा। नया बिजनेस शुरू करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह नौ बजकर छियालीस मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर पाँच मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 23 जून की शाम पाँच बजकर चार मिनट से रात आठ बजकर पैंतालीस मिनट तक और एक बार फिर रात दस बजकर अट्ठाईस मिनट से रात दस बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा।
किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 23 जून की शाम पाँच बजकर चौंतीस मिनट से रात नौ बजकर पंद्रह मिनट तक और एक बार फिर रात दस बजकर अट्ठावन मिनट से रात ग्यारह बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगा। सिजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 22 जून की शाम पाँच बजकर चौवन मिनट से रात आठ बजकर उनचास मिनट तक और एक बार फिर रात दस बजकर बत्तीस मिनट से रात दो बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 23 जून की शाम पाँच बजकर चार मिनट से रात आठ बजकर पैंतालीस मिनट तक और एक बार फिर रात दस बजकर अट्ठाईस मिनट से रात दस बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 22 जून की सुबह छः बजकर अड़तीस मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने में सफलता नहीं मिलती। आज कोई अशुभ समय नहीं बन रहा है। अब यह अशुभ समय 21 जून की सुबह नौ बजकर उनतालीस मिनट पर रहेगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन वृष, वृश्चिक, मकर और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट से दोपहर दो बजकर सात मिनट तक। मुंबई दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट से दोपहर दो बजकर उन्नीस मिनट तक। चंडीगढ़ दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट से दोपहर दो बजकर नौ मिनट तक। लखनऊ दोपहर बारह बजकर सात मिनट से दोपहर एक बजकर इक्यावन मिनट तक। भोपाल दोपहर बारह बजकर इक्कीस मिनट से दोपहर दो बजकर तीन मिनट तक। कोलकाता दोपहर पहले ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट से दोपहर एक बजकर उन्नीस मिनट तक। अहमदाबाद दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट से दोपहर दो बजकर बाईस मिनट तक। और चेन्नई में राहुकाल होगा आज दोपहर बारह बजकर दस मिनट से दोपहर एक बजकर सैंतालीस मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो शुभ दिशा है उत्तर पश्चिम।
और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की। मेष राशि वालों, आज का दिन खुशियों से भरा रहेगा। आप परिवार वालों के साथ समय बिताएंगे। घर का वातावरण खुशनुमा बना रहेगा। बच्चों को कोई बड़ा सरप्राइज मिल सकता है। कुछ लोग आपके किसी काम में मदद भी कर सकते हैं। आपको किस्मत का पूरा पूरा लाभ, पूरा पूरा साथ मिलेगा। दूसरे लोग आपके कामकाज से प्रभावित होंगे। आपकी तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे। आप किसी काम को नए सिरे से शुरू करने के बारे में विचार कर सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ सहयोगियों की जरूरत पड़ सकती है। सेहत को लेकर थोड़ा ध्यान रखने की जरूरत है। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है चार। वृष राशि वालों, आज का दिन आपके लिए बेहद खास रहने वाला है। ऑफिस के किसी काम से आपकी लंबी यात्रा हो सकती है। यात्रा लाभदायक रहेगी। बुजुर्ग अपने किसी बचपन के दोस्त से मिलकर अपनी पुरानी यादों को फिर से ताजा करेंगे। आज आपकी आर्थिक स्थिति में काफी सुधार आएगा। व्यावसायिक कार्यों के लिहाज से आज का दिन बेहतर है। आप हर काम को धैर्य और समझदारी से पूरा करने की कोशिश करेंगे। जो लोग फिल्म जगत से जुड़े हैं उनको आज काम का अच्छा ऑफर मिल सकता है। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है दो। मिथुन राशि वालों, आज आपका दिन उत्साह से भरा रहने वाला है। आपका रुझान आध्यात्म की तरफ रहेगा। आप किसी धार्मिक कार्यक्रम की योजना बना सकते हैं। कार्यक्षेत्र में आपको बढ़ोतरी के नए अवसर मिलेंगे। इस राशि के जो लोग मिट्टी के बर्तन बनाने का काम करते हैं उनके लिए लाभ के योग बन रहे हैं। अगर आप कोई नई कार खरीदने का मन बना रहे हैं तो आज आपके लिए शुभ दिन है। घर में खुशियां बनी रहेंगी। आज शत्रु पक्ष आपके सामने नतमस्तक होगा। छात्र किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने का मन बनाएंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नंबर है सिक्स। कर्क राशि वालों, आज का दिन आपके लिए मिला-जुला रहेगा। किसी जरूरी चीज़ को खरीदने में आपके पैसे खर्च हो सकते हैं। इस राशि के जो लेखक हैं उनकी कोई कविता लोगों को काफ़ी पसंद आएगी। आपको किसी संस्था के द्वारा सम्मानित भी किया जा सकता है। जीवन साथी के साथ आपका तालमेल अच्छा बना रहेगा। घर का फैंसी डेकोरेशन करवाने का मन बना सकते हैं। आपको किसी जरूरी काम में पड़ोसियों का सहयोग मिलेगा। आपका बिगड़ता हुआ काम बन जाएगा। माता-पिता का आशीर्वाद आपके साथ बना रहेगा। स्टूडेंट्स आज कंप्यूटर कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है मैरून और लकी नंबर है सेवन।
सिंह राशि वालों, आज का दिन शानदार रहेगा। ऑफिस में आपको मनपसंद काम दिया जा सकता है। काम करने में मन लगा रहेगा। आपसे एक्सपर्ट के तौर पर सलाह ली जा सकती है। इस राशि के लोगों की नौकरी में प्रमोशन के साथ ही इनकम बढ़ने के भी चांसेस नजर आ रहे हैं। छात्र अपने कुछ विषयों को लेकर अधिक रुचि दिखाएंगे। एजुकेशन सेक्टर में काम कर रहे लोगों का दिन राहत से भरा रहेगा। बिजनेसमैन को काम में कुछ नए अनुभव मिल सकते हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नंबर है आठ। कन्या राशि वालों, आपके लिए दिन अनुकूल रहने वाला है। लोग आपके काम की तारीफ करेंगे। आप खुद भी अपने काम से संतुष्ट रहेंगे। जीवन साथी के साथ बाहर डिनर पर जाने का अच्छा मौका है। किसी रेस्टोरेंट जाएंगे। स्पोर्ट्स से जुड़े लोग किसी नई एक्टिविटी में भाग लेंगे। आज आपकी सेहत अच्छी बनी रहेगी। छात्र अपने करियर के लिए किसी सीनियर से सलाह ले सकते हैं। सही सलाह आपके करियर को किसी अच्छे मुकाम पर पहुंचा सकती है। आज आपको काम में मुनाफा मिलेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है नाइन। तुला राशि वालों, आज का दिन आपके लिए अच्छा है। आपके सभी काम समय से पूरे होंगे। ऑफिस में आपको सहकर्मियों का सहयोग मिलेगा। आपके सकारात्मक विचार किसी व्यक्ति को प्रभावित कर सकते हैं। आपकी मदद दूसरों के लिए फायदेमंद होगी। स्टूडेंट्स अपनी पढ़ाई को लेकर कुछ बदलाव कर सकते हैं। कठिन विषयों को समझने के लिए अपने सीनियर की मदद लेंगे। आज आप घर के किसी काम में जीवन साथी की मदद भी ले सकते हैं। रिश्ते बेहतर होंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है गोल्डन और लकी नंबर है सिक्स। वृश्चिक राशि वालों, आज का दिन जीवन में किसी नई खुशी का संकेत लाएगा। जीवन साथी कोई बड़ी खुशखबरी दे सकते हैं, जिससे परिवार के बाकी लोग भी काफ़ी खुश नजर आएंगे। रिश्तों और काम के बीच तालमेल बना रहेगा। आर्थिक रूप से आप स्ट्रांग रहेंगे। इंजीनियर्स को कोई बड़ा फायदा होगा। इस राशि के जो मैनेजर पोस्ट के लोग हैं, अपने काम को अच्छे से संभालेंगे। बच्चों के साथ शॉपिंग करने मॉल जा सकते हैं, आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। राजनीति से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन शानदार रहने वाला है। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है आठ। धनु राशि वालों, आज का दिन आपके लिए बेहतरीन रहेगा। काम की गति बनी रहेगी। आप खुद को रिलैक्स फील करेंगे। इस राशि के जो लोग अविवाहित हैं, उनके रिश्ते की बात घर पर चल सकती है। घर का माहौल अच्छा रहेगा। काम के मामले में कुछ लोग आपसे सलाह मांग सकते हैं। वर्क फ्रॉम होम कर रहे लोगों का काम अच्छा चलेगा। दूसरे लोग भी आपकी योजना से प्रभावित होंगे। माता-पिता से भविष्य की योजना के बारे में विचार विमर्श कर सकते हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है चार।
मकर राशि वालों, आज का दिन जीवन में अहम मोड़ लाएगा। आपको अपने करियर का कोई बड़ा फैसला लेना पड़ सकता है। ध्यान रहे, जो भी करें सोच समझ कर करें। काम की वजह से आप परिवार को पूरा समय नहीं दे पाएंगे, लेकिन परिवार का साथ बना रहेगा। कुछ मामले में थोड़ा भावुक हो सकते हैं। राइटर की कोई बुक पब्लिश होगी जिससे लोगों का काफ़ी प्यार मिलेगा। आपकी वाणी में मधुरता बनी रहेगी। नए कामों को करने में भाग्य आपका पूरा साथ देगा। छात्रों के लिए आज का दिन उनके अनुकूल रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है 9। कुंभ राशि वालों, आज का दिन नई उमंग के साथ शुरू होने वाला है। आपका कोई नज़दीकी मित्र आपसे मिलने आ सकता है। आप उनसे अपनी कोई निजी समस्या शेयर कर सकते हैं। परिवार की उलझनों को सुलझाने में आपको मदद मिलेगी। इस राशि के छात्रों के लिए दिन ठीक-ठाक है। पढ़ाई में आ रही समस्याएं दूर हो जाएंगी। आपको नतीजों की ज़्यादा फिक्र न करके अपने काम पर ध्यान देने की ज़रूरत है। बड़े बुजुर्ग आपको कोई ख़ास सलाह भी दे सकते हैं। नवविवाहित दंपति के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। एक दूसरे को समझने की कोशिश करेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है ऑरेंज और लकी नंबर है 2। मीन राशि वालों, आज आपका दिन शानदार रहेगा। लोग आपकी बातों पर पूरा ध्यान देंगे। यात्रा की योजना बन सकती है। पैसों से जुड़ी समस्याओं का समाधान आज निकल जाएगा। रोजमर्रा के काम पूरे हो सकते हैं। दिन भर मस्ती के मूड में रहेंगे। आपको किस्मत का साथ मिलेगा। अधिकारी आपके काम की तारीफ करेंगे। दूसरों के सामने अपनी बात को खुलकर रख सकते हैं। लोग आपकी बातों को इंपॉर्टेंस देंगे। शाम को जीवन साथी के साथ अच्छा समय बीतेगा। प्रशासनिक कार्यों में आज आपको सफलता मिलेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है 5। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो आज चींटियों के बिल के पास शक्कर डालें और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज थोड़ी सुगंध लगाएं तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। मूलांक 1 वालों, आज किसी रिश्तेदार के यहाँ जाने का प्रोग्राम बन सकता है, जाकर आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। मूलांक 2, आज घर में मेहमान का आगमन होने से वातावरण और अधिक खुशनुमा बन जाएगा। मूलांक 3, आज आप ज़रूरतमंद बच्चों को कुछ ज़रूरत की चीज़ें और मिठाइयाँ बांटेंगे। मूलांक 4, आज आप खुद को आत्मविश्वास से भरपूर महसूस करेंगे और जिस काम को हाथ में लेंगे उसे पूरा करके ही दम लेंगे। मूलांक 5, आज कुछ विशेष कार्य पूरे होंगे, सिर्फ उचित समय पर उचित निर्णय लेने की जरूरत है। मूलांक 6, आज घर के वातावरण को अनुशासित और सुखद बनाए रखने में आपकी विशेष भूमिका रहेगी। मूलांक 7, आज व्यवसाय में कार्यप्रणाली बेहतर रहेगी और आपको मेहनत के बेहतर परिणाम भी हासिल होंगे। मूलांक 8, आपका आत्मविश्वास आपके व्यक्तित्व को निखारेगा।
Office में सहयोगियों के साथ तालमेल बनाकर चलना जरूरी है। मूलांक नौ, आज का दिन अच्छा रहेगा। कोई खोई हुई वस्तु अचानक मिल सकती है। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे घर के ईशान कोण में सीढ़ियों के बारे में। ईशान कोण यानी कि घर की उत्तर पूर्व दिशा। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर की उत्तर पूर्व दिशा या ईशान कोण में कभी भी सीढ़ियों का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। घर के ईशान कोण में सीढ़ियों का निर्माण करवाने से कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसके चलते आपकी संतान के विकास के रास्ते में रुकावटें आएंगी और शिक्षा संबंधित बाधाएं उसे तंग कर सकती हैं। पढ़ाई से उसका मन हटने लगेगा। इस कोण में सीढ़ियों का निर्माण करवाने से बिजनेस में नुकसान के साथ-साथ स्वास्थ्य में भी गिरावट आती है तथा गृहस्वामी के दिवालिया होने की संभावना भी लगातार बनी रहती है। वास्तुशास्त्र में ये थी चर्चा घर के ईशान कोण में सीढ़ियों के बारे में। उम्मीद है आप भी इस वास्तु टिप को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे। और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि और बुधवार का दिन है। द्वादशी तिथि आज सुबह सात बजकर उनतीस मिनट पर समाप्त हो चुकी है। फिलहाल त्रयोदशी तिथि चल रही है। आज रात नौ बजकर बारह मिनट तक सिद्ध योग रहेगा। किसी भी प्रकार की सिद्धि प्राप्त करने, प्रभु का नाम जपने के लिए ये योग बड़ा ही उत्तम है। सिद्ध योग में जो भी कार्य शुरू किया जाएगा वो सिद्ध होगा, अर्थात सफल होगा। साथ ही आज शाम पाँच बजकर तेईस मिनट तक विशाखा नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में स्थित सत्ताईस नक्षत्रों में से विशाखा सोलहवां नक्षत्र है। विशाखा का अर्थ होता है विभाजित या एक से अधिक शाखाओं वाला। विवाह आदि के समय सजाए गए घर के द्वार को विशाखा नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह माना जाता है। विशाखा नक्षत्र के स्वामी देवगुरु बृहस्पति हैं। इसके तीन चरण तुला राशि में आते हैं और इसका चौथा चरण वृश्चिक राशि में आता है। लिहाजा तुला और वृश्चिक राशि के जातकों पर विशाखा नक्षत्र का प्रभाव रहता है। विशाखा नक्षत्र को शक्ति, समृद्धि, सुंदरता, उपलब्धियों और खुशियों के साथ जोड़कर देखा जाता है। इस नक्षत्र में कारीगरी, चित्रकारी और औषधि से संबंधित कार्य आरंभ करना शुभ माना जाता है। वनस्पतियों में विकंकत के पेड़ से विशाखा नक्षत्र का संबंध बताया गया है। विकंकत बेर जाति के अंतर्गत आने वाला एक कटीला झाड़ीदार वृक्ष है। इसे कई स्थानों पर पिंडारा के नाम से भी जाना जाता है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म विशाखा नक्षत्र में हुआ हो, उन लोगों को विशाखा नक्षत्र के दौरान विकंकत के पेड़ की उपासना करनी चाहिए।
दोनों हाथ जोड़कर नमस्कार करना चाहिए। साथ ही इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि विशाखा नक्षत्र में विकंकत के पेड़ को किसी प्रकार की क्षति नहीं पहुंचानी चाहिए। ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी, साथ ही आपके धन दौलत में बढ़ोतरी भी होगी। तो ये थी बात सिद्ध योग और विशाखा नक्षत्र की चर्चा। और अब बात करते हैं आज मनाई जाने वाली चंपक द्वादशी की। यहाँ एक बात जान लें कि आज उदया तिथि द्वादशी होने से ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की द्वादशी को मनाई जाने वाली चंपक द्वादशी आज ही मनाई जाएगी। शास्त्रों के अनुसार आज चंपक द्वादशी के दिन भगवान गोविंद यानी विष्णु जी की पूजा करने का विधान है। अतः आज का दिन श्री विष्णु की उपासना के लिए हर तरह से शुभ है। आज के दिन चंपा के फूलों से भगवान गोविंद यानी विष्णु जी की पूजा का विधान है। दरअसल चंपा के फूलों से भगवान की पूजा किए जाने के कारण ही ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की द्वादशी को चंपक द्वादशी के नाम से जाना जाता है। अपने जीवन में शुभता सुनिश्चित करने के लिए, अपने कार्यों को सफल बनाने के लिए आज चंपक द्वादशी के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए, आज हम इसकी चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको आज के दिन से जुड़ी एक बात और बता दूं, आज प्रदोष व्रत भी किया जाएगा। दरअसल द्वादशी तिथि आज सुबह सात बजकर उनतीस मिनट पर समाप्त हो चुकी है। फिलहाल त्रयोदशी तिथि चल रही है जो कि कल सुबह सात बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगी। यानी त्रयोदशी तिथि में प्रदोष काल आज ही पड़ रहा है, लिहाजा प्रदोष व्रत आज ही किया जाएगा। आपको बता दूं कि प्रत्येक महीने के कृष्ण और शुक्ल दोनों पक्षों की त्रयोदशी को प्रदोष व्रत किया जाता है। प्रदोष व्रत के दिन भगवान शंकर की पूजा करनी चाहिए। कहते हैं आज के दिन जो व्यक्ति भगवान शंकर की पूजा करता है और प्रदोष व्रत करता है वो सभी समस्याओं से मुक्त होकर पुण्य को प्राप्त करता है और उसे उत्तम लोक की प्राप्ति होती है। किसी भी प्रदोष व्रत में प्रदोष काल का बड़ा महत्व है। त्रयोदशी तिथि में रात्रि के प्रथम प्रहर यानी सूर्यास्त के बाद शाम के समय को प्रदोष काल कहते हैं। पुराणों में बताया गया है कि त्रयोदशी की रात के पहले प्रहर में जो व्यक्ति किसी भेंट के साथ शिव प्रतिमा के दर्शन करता है वो सभी समस्याओं से मुक्त होता है। अतः आज रात के पहले प्रहर में शिव जी को कुछ न कुछ भेंट अवश्य करना चाहिए। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले चंपक द्वादशी और प्रदोष व्रत की। और अब बात करते हैं चंपक द्वादशी और प्रदोष व्रत के संयोग में किए जाने वाले उपायों के बारे में, जिन्हें करके आप अपने जीवन में चल रही समस्त समस्याओं से छुटकारा पाने में सफल होंगे। अगर आप अपने जीवन में शुभता सुनिश्चित करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको श्री गोविंद के मंत्र का जप करना चाहिए। मंत्र है ओम गोविंदाय नमः। इस मंत्र का 108 बार जप करना चाहिए और जप करने के बाद भगवान का आशीर्वाद लेना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके जीवन में शुभता सुनिश्चित होगी, लिहाजा आप प्रसन्न रहेंगे।
अगर आप तरक्की की ओर अग्रसर होना चाहते हैं तो आज के दिन आपको पाँच बेलपत्र लेकर उन्हें साफ पानी से धोकर उन पर हल्दी से ओम लिखना चाहिए। फिर एक एक करके उन बेलपत्तों को शिवलिंग पर ओम बोलते हुए चढ़ाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आप तरक्की की ओर अग्रसर होंगे। अगर आप अपने जीवन साथी के कार्यों को सफल बनाना चाहते हैं तो आज के दिन आपको श्री गोविंद भगवान को चंपा के फूल अर्पित करने चाहिए। साथ ही भगवान को एक इत्र की शीशी भी चढ़ानी चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके जीवन साथी के कार्य जरूर सफल होंगे। अगर आप Office में अपनी एक स्पेशल जगह बनाना चाहते हैं तो आज के दिन आपको शिवलिंग पर गन्ने का रस अर्पित करना चाहिए और हाथ जोड़कर भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से Office में आपकी एक स्पेशल जगह बनेगी। अगर आप अपनी धन संपदा को सुरक्षित रखना चाहते हैं, उसे हर बुरी नज़र से बचाए रखना चाहते हैं, तो आज के दिन आपको पाँच गोमती चक्र लेकर उन्हें भगवान विष्णु के सामने रखना चाहिए और भगवान की पूजा के साथ ही उन गोमती चक्र की पूजा भी करनी चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपकी धन संपदा हर तरह से सुरक्षित रहेगी। अगर आप करियर में जल्दी ही सफलता पाना चाहते हैं तो आज के दिन आपको शिवलिंग पर दूध अर्पित करना चाहिए। साथ ही शिव जी को बेल का फल भी अर्पित करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपको करियर में सफलता मिलेगी। अगर आप अपनी ज़िंदगी को खुशहाली और ताजगी से भरा देखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको किसी विष्णु मंदिर में जाकर चंपा के फूल का पौधा लगाना चाहिए और भगवान का आशीर्वाद लेना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपकी ज़िंदगी खुशहाली और ताजगी से भरी रहेगी। अगर कुछ समय से किसी काम को लेकर आपके मन में उलझन चल रही है तो उससे छुटकारा पाने के लिए आज के दिन आपको शिवलिंग पर पहले जल अर्पित करना चाहिए, फिर शिवलिंग पर शमी पत्र अर्पित करने चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके मन की उलझन दूर होगी। अगर आप समाज में अपना रुतबा कायम रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको श्री गोविंद भगवान को चंदन का टुकड़ा अर्पित करना चाहिए और अर्पित करते समय ओम गोविंदाय नमः मंत्र बोलना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपका रुतबा बना रहेगा। अगर आप अपने घर परिवार में सुख शांति बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको शिव जी को सफ़ेद फूलों की पुष्पांजलि अर्पित करनी चाहिए। साथ ही शिव जी के मंत्र का 108 बार जप करना चाहिए। मंत्र है ओम नमः शिवाय। ओम, देखो नमः शिवाय नहीं कह रहा हूँ, कह रहा हूँ नमः शिवाय। तो मंत्र है ओम नमः शिवाय। देखो हर मंत्र का अलग-अलग लाभ है। नमः शिवाय का अलग लाभ है, नमः शिवाय का अलग लाभ है। आज के दिन ऐसा करने से आपके घर परिवार में सुख और शांति बनी रहेगी।
अगर आप अपने कारोबार को बहुत आगे तक ले जाना चाहते हैं तो आज के दिन एक पीले रंग के कपड़े में पांच हल्दी की गांठ, पांच कौड़ियां और पांच सिक्के बांधकर श्री गोविंद भगवान को चढ़ाएं। आज के दिन ऐसा करने से आपका कारोबार बहुत आगे तक जाएगा। अगर आपकी आर्थिक स्थिति कुछ ठीक नहीं चल रही है तो आज के दिन आपको शिव मंदिर में चावल का दान करना चाहिए और ओम नमः शिवाय मंत्र का 21 बार पाठ करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपकी आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी। तो ये सारी चर्चा थी आज सिद्ध योग, विशाखा नक्षत्र, चंपक द्वादशी और प्रदोष व्रत के बारे में। इस खास अवसर पर आपको कौन-कौन से उपाय करने चाहिए, हमने इसकी भी चर्चा की है। उम्मीद है कि आप इस खास चर्चा का लाभ जरूर उठाएंगे। और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविष्य के बारे में। और ए बी सी डी ही क्यों, नाम का पहला अक्षर ही क्यों? क्योंकि आज के ज़माने में दोस्त और दुश्मन सबकी गतिविधियों पर आपकी नज़र होना जरूरी है। आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी न मार ले। किसका दिन आज कैसा है, नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा। तो जिनके नाम का पहला अक्षर है ए, आज आप कहानी प्रतियोगिता में भाग लेकर प्रथम स्थान प्राप्त करेंगे। आपकी कहानी किसी मैगजीन में छपेगी। बी, धैर्य और संयम रखने से कठिन काम को भी आप पूरा कर लेंगे, लेकिन आपकी व्यस्तता बनी रहेगी। सी, आपको देशभक्ति की कहानियां पढ़ना पसंद है तो आज आप अपने पेरेंट्स से कुछ किताबें मंगवाएंगे। डी, आज आप घर पर ही कोई मूवी या वेब सीरीज देखकर समय व्यतीत करेंगे। ई, आज फाइनेंस संबंधी गतिविधियों पर समय बिताएंगे और आपको इसके अच्छे परिणाम भी मिलेंगे। एफ, आप अपने किसी खास मित्र से आज मिलने जाएंगे, उनसे मिलकर आपको अच्छा लगेगा। जी, आपकी रचनात्मकता आज लोगों को पसंद आएगी, लोग आपसे कुछ सीखना चाहेंगे। एच, आज किसी अन्य गतिविधियों के कारण आपका कोई जरूरी काम रह सकता है। आई, आज आप जितनी मेहनत करेंगे भाग्य भी उतना ही साथ देगा, हालांकि आय की स्थिति अच्छी बनी रहेगी। जे, आज आपको किसी करीबी से पसंद का उपहार मिलेगा जिससे आपका दिन खुशनुमा रहेगा। के, आज अधिकतर समय परिवारजनों के साथ बिताने से सुकून और खुशी मिलेगी। एल, आज आपके घर में नन्हे मेहमान के आगमन से लोगों में प्यार और स्नेह बढ़ेगा। एम, आज बिजनेसमैन को डील साइन करने से पहले ध्यान से समझ लें। एन, आज रुके हुए प्रॉपर्टी संबंधी मामलों को पूरा करने में जल्दबाजी न करें, थोड़ा समय लग सकता है। ओ, राजनीति से जुड़े लोग आज अपने काम करने के तरीके में बदलाव लाएंगे, ये बदलाव पॉजिटिव रिजल्ट लाएगा। पी, आज आपको करियर में कुछ पॉजिटिव रिस्पांस मिलेगा, आप अपनी मेहनत में इजाफा करेंगे। क्यू, आज आपको अधिक धन खर्च करने से बचने की जरूरत है।
आपकी इनकम सामान्य रहेगी। आर, आज आपको अपनी कोई प्रतिभा साबित करने का मौका मिलेगा, आपका प्रदर्शन अच्छा रहेगा। एस, आज अनुभवी और प्रभावशाली लोगों के सानिध्य में रहने से उचित मार्गदर्शन मिलेगा। टी, आज आप किसी बात से मन ही मन उत्साहित रहेंगे, कोई नया काम शुरू करने का प्लान बनाएंगे। यू, आज किसी को रुपए उधार देने से पहले आप घर के किसी बड़े से सलाह जरूर लीजिए। वी, किसी भी खास प्रयोजन को लेकर आपका निर्णय सर्वोपरि रहेगा। डब्ल्यू, आज कहीं भी पैसा लगाने से पहले अपने बजट का ध्यान रखें। एक्स, आज आपके अंदर पॉजिटिविटी बनी रहेगी, जिससे आपका मन काम करने में लगा रहेगा। वाई, आज आप अपने अंदर भरपूर ऊर्जा और सुकून महसूस करेंगे। जेड, आज आपको किसी मामले में खुद पर विश्वास होगा और आपका काम बन जाएगा। और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको कराने जा रहे हैं कष्ट भंजन हनुमान मंदिर के दर्शन। हनुमान जी का ये सिद्ध मंदिर गुजरात के सारंगपुर में स्थित है। इस मंदिर में हनुमान जी के भक्त उन्हें दादा के नाम से भी पुकारते हैं। इस मंदिर को बजरंग बली के अत्यंत सिद्ध मंदिरों में से एक माना जाता है। मान्यता है कि यहाँ हनुमान जी के दर्शन करने से शनिदेव की भी खास कृपा प्राप्त होती है। कहा जाता है कि शनिदेव ने खुद हनुमान जी को वचन दिया था कि जो कोई भी हनुमान जी की भक्ति करेगा उस पर शनिदेव भी कृपा करेंगे। इस मंदिर में हनुमान जी के सामने शीश नवाने से सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। यही वजह है कि दूर दूर से लोग अपने कष्टों के निवारण के लिए यहाँ दर्शन पूजन करने पहुँचते हैं। तो आप भी घर बैठे कीजिए एक कष्ट भंजन हनुमान मंदिर के पवित्र दर्शन। और अब बात samudrik shatra की। samudrik shatra में कल हमने कल हमने बात की थी लंबे वृत्ताकार चेहरे वाले लोगों के बारे में, और आज भी हम उसी कड़ी में आगे की बात करेंगे। samudrik shatra के अनुसार जिन लोगों का चेहरा थोड़ा अंडाकार यानी लंबाई में अधिक लेकिन चौड़ाई में कम होता है, वे लोग हर चीज़ में तालमेल बनाने की कोशिश करते हैं। किसी भी तरह की परिस्थिति के अनुसार खुद को ढालना इन्हें बड़ी अच्छी तरह से आता है और अपनी इसी खूबी के चलते ये जीवन के किसी भी क्षेत्र में मार नहीं खाते हैं। हर तरह की परिस्थिति में खुश रहने की कोशिश करते हैं और दूसरों को भी खुश रखने की पूरी कोशिश करते हैं। नए नए लोगों से मिलना और उनके बारे में जानना इन्हें बहुत अच्छा लगता है। ये दूरदर्शी होते हैं। इनके अंदर सोचने, विचारने और निर्णय लेने की क्षमता बहुत मजबूत होती है। samudrik shatra में ये थी चर्चा लंबे वृत्ताकार चेहरे वाले लोगों के बारे में।
और अब बात अवॉइड ऑफ द डे की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज 19 जून को ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की उदया तिथि द्वादशी है। द्वादशी तिथि आज सुबह सात बजकर उनतीस मिनट पर समाप्त हो चुकी है। फिलहाल त्रयोदशी तिथि चल रही है जो कि कल सुबह सात बजकर पचास मिनट तक रहेगी। त्रयोदशी तिथि में बैगन का सेवन करना निषिद्ध है। ये आपकी संतान के लिए हानिकारक हो सकता है। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर। और अब वक्त है आज की टिप ऑफ द डे का। आज किसी बच्चे को खिलौना दें, सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें W W W dot India T V dot in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें double nine seven one triple zero two two six. Bhavishyavani में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।